हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey Marg darshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करूंगी कामदा एकादशी व्रत के बारे में। चैत्र मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, इस एकादशी को लेकर भ्रम की स्थितियां हैं कि इस एकादशी का व्रत हमें कब करना है, एक अप्रैल को या फिर दो अप्रैल को, किस दिन का व्रत हमें सर्वश्रेष्ठ माना जाएगा, यानी कि किस दिन हमें व्रत रखना चाहिए, व्रत में कौन-कौन से नियम ध्यान रखना है, बिना व्रत के भी क्या-क्या चीज़ें आपको ज़रूर ध्यान रखना है, क्योंकि एकादशी कोई साधारण दिन तो है नहीं। कहा जाता है कि जीते जी तो एकादशी हमें लाभ देती ही देती है, मृत्यु के बाद भी एकादशी का लाभ प्राप्त होता है। और कहा जाता है कि यदि कोई व्यक्ति एकादशी का व्रत किए बिना ही इस लोक से विदा हो गया, मृत्यु पर्यंत उसके परिजन उसके नाम से एकादशी का व्रत धारण कर भी उसे मोक्ष की प्राप्ति करा सकते हैं या उस एकादशी का दान करके। तो इतना बड़ा महत्व एकादशी का है। बाकी कोई व्रत इस तरह का नहीं है जो मृत्यु के बाद भी व्यक्ति को लाभ दे, लेकिन इस एकादशी का व्रत जो है बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ है। पितरों की कृपा दिलाता है, पितृ दोष यदि लगा हुआ है तो उससे भी मुक्ति दिलाता है और इस सांसारिक जो भी कामनाएं हैं उन्हें भी पूर्ति कराता है। तो एकादशी का पूजा विधि उपाय जानेंगे और जो लोग व्रत नहीं रखते हैं उन्हें किस नियम का पालन करना है, सब कुछ जानेंगे। दोस्तों, कहा जाता है कि एकादशी व्रत का जो है वो सबसे महत्वपूर्ण होता है पारण। तो पारण के समय का भी हमें ध्यान जरूर रखना चाहिए। नारायण की पूजा उस दिन विधि विधान से पूरे मन से करना चाहिए, बिना व्रत भी और व्रत के साथ भी। तो व्रत रखते हैं तो अति उत्तम, नहीं व्रत रखते हैं तब भी भगवान विष्णु की पूजा विधि विधान से करिएगा, पीले फूलों से, पीले फल से, जिसमें कि केला बहुत विशेष होता है, तो इस तरह से पूजा कर लेना चाहिए। अब दोस्तों, एकादशी तिथि का प्रारंभ हो रहा है एक अप्रैल को रात्रि को एक बजकर अंठावन मिनट पर और समाप्ति हो रही है दो अप्रैल को चार बजकर उन्नीस मिनट पर। तो चार बजकर उन्नीस मिनट पर सुबह सुबह जो है एकादशी तिथि समाप्त हो जा रही है दो अप्रैल को। तो इसमें संशय की स्थिति बनी हुई है कि हमें व्रत कब रखना चाहिए। तो एक अप्रैल को जो है आप व्रत रख सकते हैं और इससे जो है कि श्रेष्ठ व्रत जो है दो अप्रैल को रख, रखना श्रेष्ठ होगा, क्योंकि ये अप्रैल देखिए द्वादशी युक्त जो पूरे दिन की द्वादशी वाली मानी जाती है, विशेषकर सात घड़ी इसमें आपको द्वादशी मिल रही है और ब्रह्म मुहूर्त में आपको एकादशी तिथि मिल रही है। तो ऐसे में दो तारीख का व्रत सर्वश्रेष्ठ तो है, परंतु आप एक तारीख एक अप्रैल को भी व्रत धारण कर सकते हैं। अब इसमें आपके मन में संशय होगा कि जो है हम क्यों दोनों दिन व्रत रखें। तो देखिए, एक अप्रैल को भी व्रत में कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है। विशेष समस्या आती है कि दसवीं युक्त एकादशी होती है तो ऐसे में व्रत करना मना किया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि दसवीं युक्त एकादशी है, बस उस एकादशी का व्रत बहुत अच्छा है, लेकिन उससे अच्छी की बात करें तो दो अप्रैल को द्वादशी पूरे दिन विशेष सात घड़ी की आ, मिल रही है हमें। तो जब सात घड़ी या उससे अधिक की द्वादशी तिथि मिले तो वो उस एकादशी का व्रत धारण करना सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। ऐसे में दो अप्रैल को भी व्रत रख सकते हैं, और एक अप्रैल को भी व्रत रख रख सकते हैं। ऐसे में आप इस पचड़े में नहीं पड़ना चाहते हैं, आप सोचते हैं कि मैं तो बस व्रत रखता हूँ या रखती हूँ, मुझे साधारणतया किस दिन व्रत रखना है ये जानकारी मिल जाए, तो मैं बता दूं आपको कि आप जो है एक तारीख को व्रत रख लीजिए। अगर आपके मन में है कि हमको बहुत सारा पुण्य इकट्ठा करना है तो उस इस कारण आप दो तारीख को भी व्रत रख सकते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि ये एकादशी मात्र एक नहीं, इसके साथ जो है अपनी हजार और एकादशी यानी एक हज़ार एक एकादशी का लाभ देने वाली है, जिसमें सात घड़ी से अधिक जो है द्वादशी मिले। तो ये एकादशी दो तारीख को मिल रही है, तो आपकी इच्छा हो तो दो तारीख को व्रत रखें, आपकी इच्छा हो तो एक तारीख को व्रत रखें। सर्वश्रेष्ठ की बात है तो वो दो तारीख को है, और सामान्य जो एकादशी आप रखते आ रहे हैं उसकी बात है तो वो एक तारीख को है। संशय बिल्कुल मन में न लाएं, आप एक तारीख को व्रत रख सकते हैं। एक अप्रैल के व्रत का पारण जो है वो दो अप्रैल को दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से चार शाम को चार बजकर सात मिनट तक है। तो पारण का समय याद रखिएगा, हरिवासर के दौरान कभी भी पारण नहीं किया जाता है। तो एक बजकर बयालीस मिनट से और शाम को चार बजकर सात मिनट तक यही पारण का समय है, तो इसमें ही आप पारण इत्यादि करिएगा, ये चीज़ ध्यान रखिए। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपको किस दिन व्रत धारण करना चाहिए। बार बार कह रही हूँ, यदि आप हर तरह के पचड़े से बचना चाहते हैं, क्योंकि इसमें जो दो अप्रैल की एकादशी है उसमें पारण का समय आपको बहुत कम मिल रहा है, तो इसलिए जो है आप एक अप्रैल की एकादशी का व्रत धारण करें, बिल्कुल आराम से धारण करें। यदि आप बहुत कर्मकांडों के चक्कर में नहीं पड़ना चाहते हैं, साधारण एकादशी करना चाहते हैं, तो ध्यान रखिए आप बिना सोचे समझे एक अप्रैल को व्रत धारण कर लें। अब चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जो लोग दो अप्रैल को व्रत धारण करते हैं उन्हें क्या करना चाहिए, पारण कब करना चाहिए, क्योंकि पारण में भी एक नियम होता है, पता ही है आपको कि त्रयोदशी में पारण नहीं होता है। तो ऐसे में क्या करें कि हम जो है पारण सही समय पे कर पाएँ। तो ऐसे में सुबह तीन तारीख की सुबह सुबह बड़ा ध्यान रखने वाली बात है। पारण का समय लिखी तो नहीं हूँ, लेकिन तीन अप्रैल को ध्यान दीजिए। जो लोग दो अप्रैल को व्रत रखेंगे वो सुबह तीन बज कर के, सॉरी तीन तारीख को सुबह छः बज कर के और नौ मिनट से जो है इस व्रत का पारण करेंगे। लेकिन कब तक, बहुत कम समय मिल रहा है, उसके बाद जो है त्रयोदशी लग जाएगी, तो छः बजकर पच्चीस मिनट तक ही आपके पास समय है। छः बजकर नौ मिनट से छः बजकर पच्चीस मिनट तक, इसी बीच आप कुछ खा पी लीजिएगा, जो भी आपको खाना पीना हो, जो आप खा सकते हैं खा लीजिएगा। बस बहुत कम समय है, इसलिए मैंने कहा कि आप एक तारीख का व्रत रखिए। बहुत अधिक यदि प्रपंच में नहीं पड़ना चाहते हैं तो दो तारीख को भी आप व्रत रख सकते हैं। तो बार बार इस चीज़ को मैंने कंफर्म कर लिया, लगातार फ़ोन आ रहे हैं, लगातार आपके कमेंट आ रहे हैं, तो इसलिए मैंने इस बात को बहुत अच्छे से स्पष्ट कर दिया। अब चलिए हम लोग पूजा विधि के बारे में बात कर लेते हैं। आज के दिन भगवान विष्णु को ग्यारह केले का भोग लगाइएगा और कदापि उस केले को खुद मत खाइएगा। लाभ लेना चाहते हैं, गुरु मजबूत करना चाहते हैं, तो आप इन्हें किसी और को दान दे दीजिएगा।
आज के दिन गंगा के जल से, यानी कि जो पांचों चीज़ें होती है, दूध, दही, घी, शक्कर, सरस, उनसे तो भगवान का अभिषेक करते ही करते हैं। आज गंगा के जल से नारायण का अभिषेक कराने से कहा जाता है कि सात जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। तो कोई फोटो है तो उस पर आप छिड़क दीजिएगा, मूर्ति है तो विधि से भगवान विष्णु को स्नान करा दीजिएगा। स्नान करने के बाद उनके मूर्ति को पोंछ करके इत्र लगाइए, सुगंधित वस्त्र पहनाइए, जनेऊ पहनाइए, पीले फूलों की माला माला पहनाइए। उसके बाद वहाँ बैठकर गीता का पाठ करिए, गजेंद्र मोक्ष का पाठ करिए, जो आपको ठीक लगे उस एक पाठ को करिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जप करिए। लक्ष्मी नहीं आ रही है तो माता लक्ष्मी के मंत्रों का जप करिए। भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी की भी विशेष पूजा आराधना करिएगा। भगवान विष्णु को आज जो भी भोग लगाइएगा तुलसी दल जरूर डालिएगा उसमें, उसके बिना नारायण भोग स्वीकार नहीं करते हैं। पता है ये बातें आपको पता है, लेकिन फिर भी बताना आपके लिए अनिवार्य है। आज एकादशी में चावल कदापि मत खाइएगा आप लोग। चावल व्रतधारी तो खाएंगे नहीं, लेकिन बिना व्रत के भी जो लोग पूजा करते हैं वो लोग चावल का त्याग आज करेंगे। अब आपके मन में आएगा कि आपने तो दोनों ही दिन एकादशी बताया, तो हम त्याग किस दिन करें? आपको दो तारीख को चावल का त्याग नहीं करना है, बिना व्रत के लोगों को की बात मैं कर रही हूँ। आपको एक तारीख को ही पूरे दिन की एकादशी है, तो आपको चावल का त्याग एक तारीख एक अप्रैल को ही करना है। दो तारीख को जो लोग व्रत नहीं रखते हैं पूजा इत्यादि कर लें, चावल खाना है तो खा सकते हैं, किसी प्रकार का कोई दोष नहीं लगता है। थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपको एकादशी तिथि में झूठ वगैरह भी नहीं बोलना चाहिए। मतलब देखिए, इन चीज़ों का असर तो हमें बहुत दूरगामी मिलता है, लेकिन ये चीज़ें हम कर देते हैं, हमको लगता है करने से कुछ होता नहीं है, लेकिन एकादशी इतनी पुण्यदायी तिथि है, दिन है, किस दिन झूठ वगैरह नहीं बोलना चाहिए। अच्छा, दान में भी आप फल वगैरह ही करिएगा, चावल का दान मत करिएगा। जो लोग दो तारीख की एकादशी का व्रत करते हैं, आ, कर रहे हैं, वो लोग जो है वो चावल का दान उस दिन भी कर सकते हैं, लेकिन एकादशी के नाम पे आप मत ही करिएगा। अगले दिन चावल या फिर जो भी अनाज चाहें छूकर दान कर सकते हैं। तो यही सब नियम और विधि थी एकादशी की। आज विशेष उपाय में यही आपको कहना चाहूँगी कि केला जो है आप ज़रूर आज के दिन दान करिएगा। गुरु मजबूत होते हैं। गुरु मजबूत होने से क्या होता है? गुरु मजबूत होने से एक तो आपका घरेलू जीवन, जो दाम्पत्य जीवन होता है वो अच्छा होता है, संतान आपको सुख देती है, आज्ञाकारी होती है और विशेषकर घर में धन संपत्ति की बरकत बनी रहती है। कर लीजिएगा। आज के दिन एक दीपक में इत्र डालकर पूरी रात्रि जलाइएगा। यदि घर में लक्ष्मी नहीं टिकती हैं तो टिकने लगेंगी। ये चीज़ें आपके जीवन को निश्चित रूप से सुचारू रूप से चला देती हैं। छोटे छोटे उपाय जीवन में चमत्कारी परिवर्तन आते हैं, लाते हैं। घी का या फिर तिल तेल का जो भी दीपक जलाते हैं उसमें थोड़ा सा इत्र डाल दीजिए।
और प्रयास करिए अखंड दीपक टाइप का बड़ा दीपक ले लीजिए, तेल थोड़ा ज़्यादा भर लीजिए, पूरी रात जलने दीजिए। मैं तो कहती हूँ यही एकादशी का नियम अपना लीजिए। माँ लक्ष्मी और नारायण के सामने यह दीपक प्रज्वलित करिए, फिर देखिए जीवन में किस तरह से चमत्कारी परिवर्तन आता है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी ये तो आप बता ही दीजिएगा, अच्छी लगती है तो आप एक लाइक ज़रूर करें, आपके लाइक बहुत बड़ी प्रेरणा रखते हैं। और चैनल को भी साथ साथ सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों जो लोग एकादशी व्रत नहीं धारण करते हैं, मन में किसी प्रकार का संशय न लाएं, बिल्कुल भी संशय न लाएं। आप लोग आराम से एकादशी का जो भी नियम होता है, चावल मत खाइएगा, लहसुन प्याज मत खाइएगा, बाकी सारी पूजा विधि उपाय सब कुछ कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का मन में अपने संदेह मत लाइएगा। व्रत अलग चीज़ होती है और पूजा पाठ उपाय ये सब अलग चीज़ होते हैं, तो ये सब करते रहिएगा। और हाँ दोस्तों, ये भी ध्यान रखना है आपको कि जीवन में उन्नति चाहिए, हर तरह की सफलता चाहिए, तो ये छोटे-छोटे नियम को ज़रूर करते रहिएगा। तो चलिए मिलती हूँ इस तरह की वीडियो के साथ, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर ही दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। भगवान का नाम लेते रहिए, भोलेनाथ का हर हर महादेव।